नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Live Cities पर हम आपको लगातार कोरोना के नए वेरिएंट से जुड़ी जानकारी दे रहे हैं और आज की वीडियो में हम उसके लक्षण के बारे में जानेंगे, क्या Symptoms है, क्या ट्रीटमेंट है, सारी बातें करेंगे। और ये सब कुछ बताने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर राजीव रंजन, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सौम्या जी।
डॉक्टर साहब, आपने हमें कोविड के नए वेरिएंट के बारे में जानकारी दी, इम्यूनिटी को लेकर भी आप एक एपिसोड में बात कर चुके हैं। आज मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को ये बताएं कि ये जो नया वेरिएंट है बी एफ सेवन, इसके लक्षण क्या है, इसका ट्रीटमेंट कैसे अलग है?
आ, ऐसा है सौम्या जी कि जहाँ तक लक्षण का सवाल है, ये सारे कोविड का लक्षण कोई अलहदा लक्षण नहीं है इसका। जो जो आम लक्षण थे, जो आप जानती हैं, हर कोई जानता है, खांसी है, बुखार है, सीने में जकड़न है, गले गले में खराश है, पूरे पूरे शरीर में मसल में दर्द है, थकान है, लैसिट्यूड है, और साथ में पेट में दर्द, उल्टी, लूज मोशन, ये भी है इसमें। कभी कभी बहुत occasionally loss of taste, loss of smell भी हो सकता है। तो सारे जो Symptoms का स्पेक्ट्रम है वो इसमें हूबहू वही हैं, लेकिन बी एफ सेवन में थोड़ा परसेंटेज ज़्यादा है, यानी कि जिसको आक्रांत करेगा, ये ऐसा आक्रांता है कि जो आक्रांत आक, जो व्यक्ति आक्रांत हुआ है, आक्रांत हुआ है, उसमें लक्षण ज़्यादा दिखाई देंगे बनिस्बत ओरिजिनल उसके। ज़्यादा लोगों में लक्षण दिखाएंगे, जैसे कि मैंने पहले भी कह चुका कि इसका आर ओ फैक्टर ज़्यादा है, यानी एक कोविड का मरीज, एक ये बी एफ सेवन का मरीज दस से लेकर अठारह मरीजों को ये कर सकता है, इन्फेक्ट कर सकता है, उसके अंदर जा सकता है और ये सारे Symptoms को, लक्षणों को पैदा कर सकता है। लेकिन सबसे ज़रूरी है कि लक्षण सब तो वही हैं, एक ही बात जो जो खुशकिस्मती है हमारी, जो एक जिसको कहते हैं कि सिल्वर लाइनिंग, चांदी की एक रेखा दूर में कहीं सुनहरी रेखा दिखाई दे रही है कि लक्षण सब वही हैं, लेकिन निमोनिया नहीं है, लंग्स में इन्वॉल्वमेंट नहीं है, रेगुलर केसेस में, नॉर्मल केसेस में, कुछ अकेजनल केसेस में हो सकता है, लेकिन न्यूमोनिक इन्वॉल्वमेंट जो होता था, लंग्स में जो इन्वॉल्वमेंट होता था, जिसमें ऑक्सीजन की दरकार पड़ती थी, ऑक्सीजन शॉर्टेज होया करता था, वो ऐसी स्थिति की संभावना अभी तो भारतवर्ष में कहीं दिखती नहीं है, दूर दराज तक नहीं दिख रही है। क्योंकि जैसा मैंने बताया कि वो उसके लिए इम्यूनिटी फैक्टर जिम्मेदार है, उसके लिए सारी चीज़ें जिम्मेदारी है, लेकिन <clears throat> लक्षणों को, लक्षण तो वही रहेंगे जो मैंने बताया, जो ओरिजिनल ओमिक्रोन का लक्षण था।
जी डॉक्टर साहब, जैसे डेल्टा में हमने देखा था, डेल्टा और डेल्टा प्लस में कि स्मेल चला जाना, ये एक बड़ा इंडिकेटर था कि आप कोविड के शिकार हो गए हैं। क्या ऐसा कुछ बी एफ सेवन के साथ भी है?
रेगुलर नहीं है। हो सकता है ऐसा ऐसा माना गया बहुत, लेकिन बहुत फ्यू परसेंटेज है जिसमें लॉस ऑफ टेस्ट और लॉस ऑफ स्मेल जाता है, लेकिन हो सकता है।
जी।
ये बिल्कुल बिल्कुल इसको आप अलग नहीं कर सकती हैं उससे, क्योंकि ये सारे लक्षण जो हैं ये ओमिक्रॉन के इक्वल है कि कोविड के, ये सब मिलते जुलते लक्षण हैं। लेकिन जिसमें डेल्टा वायरस में जितने जितनी समस्या थी लॉस ऑफ टेस्ट और लॉस ऑफ स्मेल की, जैसी गंभीरता थी कि अगर लॉस ऑफ स्मेल चला गया तो ये आपका डेफिनेटली वही है, वैसी चीज़ें इसमें नहीं है।
जी।
लेकिन बाकी सब लक्षण करीब करीब वही हैं।
जी। उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो कुछ समझाया है आपने वो सारी बातें ध्यान से सुनी होंगी। और मैं हर बार आपको यही चीज़ कह रही हूँ कि पैनिक नहीं करना है, लेकिन लापरवाही भी बिल्कुल नहीं करनी है। जो सेफ्टी मेजर्स हम अब करीब दो सालों से ले रहे थे उन्हें ही कंटिन्यू करना है और अपने आप को सेफ रखना है। अब बाकी की वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।